तो ये जो क्लिप है ये कल की है, जहाँ पर बहामास की अथॉरिटीज़ ने सैम बैंकमैन फ्रीड जो एफ टी एक्स के फाउंडर सी ई ओ हैं उनको हैंड ओवर कर दिया यहाँ पर यूएस अथॉरिटीज़ को, जहाँ पर एफ बी आई की कस्टडी में वो यहाँ पर आ चुके हैं।
वाह क्या सीन है।
Hey guys, welcome back. तो यहाँ पर सैम बैंकमैन फ्रीड अब एफबीआई की कस्टडी के अंदर है और यूएस पहुँच चुके हैं। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो कल बहामास की अथॉरिटीज पर हैंडओवर कर दिया था और एफबीआई की कस्टडी में ऑलरेडी यहाँ पर आ चुके हैं। और अब यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन है जो निकल के आई है। सबसे पहले अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो एसबीएफ के साथ में यहाँ पर जो पार्टनर्स इन क्राइम थे, कैरोलिना एलिसन जो बेसिकली यहाँ पर एलामेडा को हेड कर रही थी, एंड साथ में गैरी वैंग जो सीटीओ थे यहाँ पर, they have pleaded guilty of federal charges. And साथ में अगर आप देखोगे एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखने की यहाँ पर यह है कि वो यहाँ पर कोऑपरेट कर रहे हैं फेडरल एजेंसीज के साथ अगेंस्ट एसबीएफ। एसबीएफ का जो केस यहाँ पर बन रहा है, तो इसमें अगर आप देखोगे एसबीएफ के अगेंस्ट में जो पूरा ये लॉसूट वगैरह हो रहा है, आई थिंक वहाँ पर की जो विटनेस और, uh, स्टेटमेंट जो होंगी वो कैरोलिना और गैरी की तरफ से भी आ सकती है। And if you look at this, Carolina भी काफ़ी पॉलिटिकली उनकी फैमिली कहीं ना कहीं कनेक्टेड है, जहाँ पर उनके लिए यहाँ पर डीओजे ने जो बेल अग्रीमेंट रखा, जैसे सैम को तो बेल अलाउ नहीं करा, लेकिन इनके लिए बेल का जो अमाउंट रखा है दैट इज $250,000। ये काफ़ी कम है कंपेयर टू आर्थर हेज जो BitMex के सीईओ थे और उनको बेल के लिए अराउंड यहाँ पर टेन मिलियन डॉलर्स जो थे वो पे करने पड़े थे। तो काफ़ी क्रिटिक्स जो है इस चीज़ को क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि यहाँ पर इतना लो अमाउंट इन लोगों के लिए यहाँ पर रखा क्यों है, मतलब सारा ब्लेम जो है वो सिर्फ एसबीएफ के ऊपर डाल के इन लोगों को छोड़ने की यहाँ पर कोशिश जो है कहीं ना कहीं करी जा रही है। बट एनीवेज आज शाम को यहाँ पर एसबीएफ जो है वो यहाँ पर कोर्ट के अंदर भी प्रेजेंट होंगे, इट इज़ एक्सपेक्टेड। तो it is going to be important कि वहाँ पर चीज़ें जो है किस तरह से प्ले आउट हो। काफ़ी लोगों का बोलना ये कि अब टोटल ब्लेम जो है रादर देन जो इनकी पूरी टीम थी उस पर आने की जगह यहाँ पर सब कुछ एसबीएफ के ऊपर कहीं ना कहीं डालने की पॉसिबिलिटी यहाँ पर हो सकती है। अब नेक्स्ट मूविंग ऑन, अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो सीएफटीसी ने भी कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो यहाँ पर पब्लिश करी है, जहाँ पर उन्होंने बोला कि गैरी वैंग जो है, this guy who was the CTO, उन्होंने बेसिकली यहाँ पर एलामेडा के लिए एक कोड यहाँ पर एफटीएक्स के अंदर डाला हुआ था, जिससे एलामेडा जितना भी चाहे उतना अनलिमिटेड लाइन ऑफ क्रेडिट ले सकते थे। इसका मतलब ये कि उनके लिए कुछ अमाउंट उनका होना ज़रूरी नहीं है, they can do whatever they want X number of amount के साथ, कोई लिमिटेशन ऐसी नहीं थी। साथ में अगर आप देखेंगे गैरी वैंग ने यहाँ पर एक्सेप्शन भी बिल्ड इन किए थे एफटीएक्स के अंदर, जहाँ पर एलामेडा जो है वो फास्ट पेस के ऊपर यहाँ पर जो जो भी ट्रेड्स वगैरह हैं उसको वो एग्जीक्यूट कर सकते थे compare to other retail traders जो एक्सचेंज के ऊपर ट्रेड कर रहे थे, जैसे आप और मैं हो गए। एंड साथ में यहाँ पर उनके ऊपर एग्जेम्पशन था लिक्विडेशन के ऊपर, तो कभी भी कितना भी ट्रेड कर लो, आप लॉन्ग शॉर्ट करो, आपका लिक्विडेशन कभी यहाँ पर होगा नहीं। तो इस तरह के एक्सेप्शन जो है वो एलामेडा के लिए यहाँ पर बिल्ड इन थे। अब साथ में अब इंपॉर्टेंट ये रहेगा कि इन दी एंड पूरा यहाँ पर जो एसबीएफ का ये केस है ये किस तरह से कोर्ट में प्ले आउट होता है, क्या चीज़ होती है, it's going to be important. आज शाम को ये होने वाला है, तो जो भी updates होंगी वील मेक श्योर कि सबसे पहले आपसे हम शेयर करें। तो Twitter, Telegram हर जगह आप फॉलो कर लेना, we'll try to keep you updated, क्योंकि उस टाइम पे मार्केट पे भी वॉलेटिलिटी आ सकती है अगर कुछ नेगेटिव news या कोई चीज़ यहाँ पर आए। सो वील फॉलो दैट. अब साथ में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट news और निकल के आई है, जहाँ पर यूएस के अंदर इंट्रोड्यूस हुआ है एक 1.7 TRILLION का spending bill, which can be really good for bitcoin, because जब भी कोई, जब भी यूएस डॉलर प्रिंट होते हैं, वी हैव सीन कि हमको crypto मार्केट, बाकी मार्केट, स्टॉक मार्केट, हर जगह हमको राइज जो है वो देखने को मिला है। एंड अगर ये बिल पास होता है तो प्रॉब्ली bitcoin के अंदर भी हमको या crypto मार्केट में भी पॉसिबली थोड़ा सा हमको अपराइज जो है यहाँ पर देखने को मिल सकता है। अब इस बिल के बारे में हम थोड़ा सा फैक्ट यहाँ पर देखते हैं। तो होता यह है कि गवर्नमेंट जो होती है, government basically they at times they run out of money. They basically say, मतलब इट साउंड वेरी स्टूपिड कि गवर्नमेंट जो वही they run out of money. तो यूएस के अंदर ये टाइम टू टाइम होता रहता है कि वो बोलते हैं कि no we don't have money to run the government, so we need new bill, क्योंकि हमको ये चीज़ें सॉल्व करनी है, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। और फिर वो बोलते हैं कि ये टैक्स से हम उस चीज़ को रीइम्बर्स भी कर देंगे जो कभी होता नहीं है। एंड उसके कारण इनकी जो डेट क्लॉक होती है वो और ऊपर चलती जाती रहती है। एंड इन दी एंड ये गवर्नमेंट एजेंसी इसको पास कर लेती है for their benefit, they make money out of it. लेकिन इसके कारण हमको इन्फ्लेशन देखने को मिलता है, जहां पर क्योंकि डॉलर हैं, डॉलर और प्रिंट हो रहे हैं, तो जो लोग डॉलर होल्ड करते हैं उनकी वैल्यू नीचे जाएगी। एंड बाकी कंट्रीज भी कहीं ना कहीं डॉलर से रिलेटेड है, तो वो भी यहाँ पर डी वैल्यू कहीं ना कहीं होती है। ज़्यादातर डॉलर तो वैसे ही इन्होंने बाहर की कंट्रीज में छोड़े हुए हैं, खुद के पास तो कम ही यहाँ पर रखते हैं, जिसके ऊपर we have done video history of money, do check it out अगर आपने नहीं करा, you will get the idea. But अगर हम देखते हैं this bill, it has 5000 pages, मतलब आप यहाँ पर देख सकते हो दिस इमेज, ये इमेज आप यहाँ पर देख सकते हो, इतना बड़ा ये बिल है। और ये जो बिल है अगर आप देखोगे, इस बिल को इंट्रोड्यूस किया गया इसी वीक के अंदर, जहां पर अगर आप यहां पर एक मिनट के अंदर चार पेज या मतलब चार से ज़्यादा पेज पढ़ते हो तभी जाके आप यहाँ पर, और without any single break for sixteen hours, तभी आप इस पूरे बिल को यहाँ पर पढ़ पाओगे। तो कैन यू इमेजिन। और ये बिल जो है प्रेजेंट किया गया है, जो बेसिकली यहाँ पर बोल रहा है कि 1.7 TRILLION डॉलर्स का जो ये स्पेंडिंग बिल है इसको पास किया जाए, और पास करने की जो डेट है वो यहाँ पर फ्राइडे है। मतलब इस फ्राइडे तक जितने भी लोग हैं कांग्रेस के अंदर उनको पढ़ना है इस बिल को, <laughs> इतने सारे पेजेस को, और अग्री करना है और उसको पास करना है फ्राइडे तक। एंड फ्राइडे तक इसलिए क्योंकि तब तक वो बोल रहे हैं कि यहाँ पर जो एजेंसीज है उनके फंड्स रन आउट कर जाएंगे, तो that's not going to be good, तो हमको फटाफट फ्राइडे तक इसको पास करना है। तो इससे काफ़ी लोग ये भी क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि गवर्नमेंट यहाँ पर यूजुअली स्पेंडिंग बिल के साथ यही वेट करती है कि एंड का टाइम आए कि एकदम सब कुछ रन आउट होने वाला है, और एकदम एंड में इतने बड़े बिल दे देते हैं कि we don't get enough time to even read it, and in the end we have no option other than just passing it and signing it. And it has happened with other bills as well.
अगर आप देखोगे ये पहला बिल नहीं है, ऐसे बहुत सारे स्पेंडिंग बिल जो है पहले भी इंट्रोड्यूस हुए थे 2020, 2021 के अंदर, जहाँ पर बहुत सारे डॉलर्स जो हैं वो यहाँ पर प्रिंट हुए थे एंड जब वो प्रिंट हुए हमको crypto मार्केट और बाकी मार्केट्स में भी राइज देखने को मिला। तो अभी यहाँ पर अगर ये बिल पास होता है तो there can be a high probability कि हमको रिलीफ रैली देखने को मिल सकती है। इंटरेस्ट रेट डाउन कर रहे हैं वो अब, और यहाँ पर और पैसा जो है फिर से प्रिंट करना, प्रिंटिंग मशीन जो है यहाँ पर चालू हो चुकी है। एंड उसी अकॉर्डिंग अगर आप देखोगे इस बिल को पूरा आप देख सकते हो, जहाँ पर 1.7 TRILLION का ये बिल है, जहाँ पर यूक्रेन के एड के लिए अराउंड 44 बिलियन डॉलर्स वो यहाँ पर दे रहे हैं। साथ में उनका एटीएफ जो डिपार्टमेंट है फेडरल एजेंसी, उनके लिए 1.7 बिलियन, 800 मिलियन जो है वो पेंटागन के लिए गवर्नमेंट प्रोग्राम्स के लिए यहाँ पर जाने वाले हैं। यूएस अटर्नीज के लिए यहाँ पर <clears throat> 2.63 बिलियन। साथ में अगर आप देखोगे डोमेस्टिक प्रोग्राम्स के लिए जिसमें पब्लिक वेलफेयर वगैरह के लिए चीज़ें कर रहे हैं वो सेवन, uh, seven hundred and seventy three billion. तो काफ़ी सारे हैं। पाकिस्तान के अंदर भी जेंडर इक्वालिटी का, आ, ये थोड़ा सा गलत स्पेल रॉन्ग है, जेन-, जेंडर इक्वालिटी का जो प्रोग्राम है उसके लिए 200 मिलियन डॉलर्स जो है यहाँ पर जाने वाले हैं। तो ये पूरा का पूरा ये स्पेंडिंग बिल इनका यहाँ पर है। बट ओवरऑल अगर आप यहाँ पर देखोगे, one thing that I noticed, ये आप चार्ट देख सकते हो, ये यूनाइटेड स्टेट्स का मनी सप्लाई है। एंड अगर आप देखोगे हमको जो crypto के अंदर भी रैली देखने को मिली थी, हमको कब देखने को मिली थी? जब यूएस डॉलर यहाँ पर प्रिंट होना स्टार्ट होते हैं। वो कब होते हैं? कोविड के बाद, जब यहाँ पर इनके काफ़ी स्पेंडिंग बिल आए थे और इन्होंने काफ़ी पैसा प्रिंट किया था। तो जब यूएस डॉलर बहुत ज़्यादा प्रिंट हो रहे थे, we see a rally in entire market, stock market, crypto market as well. But उसके बाद हुआ क्या, 2022 के अराउंड उन्होंने बोला भाई इन्फ्लेशन तो बहुत ऊपर है, अब इन्फ्लेशन के कारण इंटरेस्ट रेट जो है उसको राइज करना चालू करो ताकि मनी सप्लाई जो है वो क्रंच हो जो इतना मार्केट में आया। तो उसके बाद अगर आप देखोगे 2022 पूरा का पूरा हमको स्टॉक मार्केट भी देखोगे, crypto मार्केट भी देखोगे, यहाँ पर हमको कितना डाउनफॉल देखने को मिला था। क्यों? क्योंकि हर बार इंटरेस्ट रेट को राइज कर रहे थे, तो लोन लेके चीज़ें करना इतना आसान यहाँ पर नहीं था। तो अब उस कारण अगर आप देखोगे थोड़ा सा यहाँ पर जो डॉलर जो इतने प्रिंट हुए थे उसकी सप्लाई थोड़ी यहाँ पर कम आ गई। तो अब यहाँ पर फिर से वो लोग विच इज इन अ वे यहाँ पर सपोर्ट लेवल ये बन रहा है, जहाँ पर इन अ वे अभी ये 1.7 फिर से प्रिंट होता है तो फिर से ऊपर जाना चालू हो जाएगा, और ऊपर जाएगा तो ये मार्केट्स के लिए it can be really good and possibly bitcoin के लिए जो इतने टाइम से सेवनटीन थाउजेंड डॉलर्स के नीचे बैठा हुआ है, 300 वीकली मूविंग एवरेज को ब्रेक नहीं कर रहा है, शायद वो रिवर्सल आ जाए। लेकिन अगर वो होना है, as we say in the charts, we always need to look at the volume. तो होना क्या चाहिए? price का jump and we need to see a volume jump. दूसरी एक चीज और ये है कि जब ये मूवमेंट आए, you need to look at the RSI as well, क्योंकि आरएसआई भी बहुत सारी चीजें बताता है। तो जब यहाँ पर अगर ये ब्रेक आता है ना, तो it's needs to match with the RSI, मतलब आरएसआई भी उसी लेवल से ऊपर की तरफ यहाँ पर जाना चाहिए, कोई भी तरह की डाइवर्जेंस नहीं बने, that is going to be important. But उसको कैसे चेक करना है, ये हम नेक्स्ट btc का जब update होगा वहां पर मैं आपको डिटेल में ये सारी चीज़ें सिखाऊंगा ताकि आप सीखो भी और नेक्स्ट टाइम खुद भी इन चीज़ों को यहाँ पर आइडेंटिफाई कर पाओ। तो गाइज आज के ओवरऑल वीडियो में यही update. What do you think about SBF क्या लगता है आपको शाम शाम को यहाँ पर क्या हो सकता है? कैरोलिना और गैरी वॉन्ग को भी लेके what do you think, what are your view points? And ये यूएस का जो 1.7 TRILLION का स्पेंडिंग बिल है जो फ्राइडे तक पास होने की बात हो रही है, क्या आपको लगता है कि ये बिल अगर पास होता है उसके बाद हमको रिलीफ RALLY जो है पूरे मार्केट में देखने को मिल सकती है, स्टॉक मार्केट, crypto मार्केट, या यू थिंक नहीं it's going to be different this time? Do let us know in the comments. And bill के बारे में भी क्या सोचते हो, do let us know. तो गाइस आज के वीडियो में ओवरऑल यही। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा do like it, do subscribe, it always keeps us motivated. बाकी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, and do leave your comments. तब तक के लिए bye bye and take care, bye.